Hello friend, welcome to my YouTube channel Hindi shorthand dictation. Dictation start होगी पाँच सेकंड बाद।
इस समय बहुत से लोगों ने राष्ट्रपति का फल फूल तथा अन्य प्रकार की चीज़ों से स्वागत किया। इसका उत्तर देते हुए राष्ट्रपति महोदय ने कहा कि आजकल यह आवश्यक है कि प्रातःकाल होते ही हम देश विदेश के हाल चाल पढ़ें। ऐसी घटनाएँ आए दिन होती है या होती ही रहती है और उनकी खबर भी हाथों हाथ आती रहती है। विशेष जांच पड़ताल करने पर पता लगता है कि संसार की सुख शांति उत्तरोत्तर नाश की ओर बढ़ती जा रही है। ऐसी दशा में यह तो निश्चित ही है कि भावी वैदेशिक हलचल में भारतवर्ष बिल्कुल चुपचाप नहीं बैठता। बहुत से लोग राष्ट्रपति की हैसियत से भारत के बड़े बड़े शहरों में समय समय पर भ्रमण करते रहे हैं, परंतु पंडित जी ने ही सर्वप्रथम रातों रात और दिनों दिन गाँव में घूमकर सबसे बड़ा और सबसे अच्छा तूफानी दौरा किया। सर्वसाधारण जनता में पहले पहल कांग्रेस का बिगुल फूंकने का श्रेय इन्हें दिया जाए तो अनुचित न होगा। गरीब किसानों ने पहले ही से सिर्फ जवाहरलाल जी का नाम सुना था, परंतु जब तक वे उनके बीच में नहीं आए थे तब तक वे बेचारे ना उन्हें समझते थे और ना कांग्रेस को। पंडित जी की बात बात में जादू का असर है, अतः इनकी बातें सुनकर तो वे लोग एकाएक बहुत ज़्यादा अचंभे में पड़ गए थे। बाद में उन्हें पहले पहल मालूम हुआ कि अब तक हम अंधेरे में थे। सचमुच भारत हमारा और हम भारत के हैं। कम से कम वे समझने तो लगे कि स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसके बगैर हम पशुओं से भी खराब हैं। टंडन जी ने भाषण में कहा कि जहाँ जहाँ दिन व दिन आने वाली खबरों से मालूम होता है कि आगामी युद्ध ज़्यादा से ज़्यादा एक दो वर्ष दूर हैं, इसलिए भारत को सबसे पहले हिंदू मुसलमान यह जानते हुए भी अभी तक ज्यों का त्यों उसका नाता बनाए हैं। दूसरी बात है खादी और देसी माल का व्यवहार में लाने की, जिसके बगैर हमारे देसी धंधे नहीं पनप सकते, उसके बगैर हम आज़ादी भी हासिल नहीं कर सकते हैं।